गुड बॉर्णिंग प्लास फॉर्थ सब्जिक्ट है आपके कम्प्यूटर लेसन है हमारा फिफ्ट अल्गोरिथम्स ये हम इसको रीट कर चुके हैं कम्प्यूट हमारा ये हो चुका है तेकि इसमें हमने लास्ट वीडियो में अपना क्या था एक अल्गोरिथम जिसमें हमने अपने फादर का फोन लेके अपने फ्रेंड से क्या करनी थी बात करनी थी तो ये अल्गोरिथम हम कर चुके हैं बाकी जो अल्गोरिथम है वो आपने प्रैक्टिक्स करनी है तो आज हम next करेंगे अपने exercises हम इसमें start कर देंगे आज page number है आपका 56 इसमें हम आज अपना first question हम करेंगे start straight true or false for the given statements यहाँ पे कुछ आपके पास statements दिये हैं वाक्य दिये हैं आपने बताना है सही और गलत आपने इसमें बताना है तो आप copy में भी इसको note करेंगे और जो भी आपको करवाय जा रहा है साथ साथ आप इसको क्या करेंगे learn भी आप करते रहेंगे ठीके तो lesson number है आपका 5 algorithm है आपका chapter name first question है आपका straight true or false for the given statement सही और गलत आपने बताना है तो पहला आपका क्या है first statement क्या है algorithm are always written in simple sentences जो algorithm है आप लिखेंगे उसको एक बहुत ही simple यानि कि जादा आपने उसमें बहुत detail में नहीं बहुत simply आपने उसे वाक्यों में लिखना है तो ये ब्लकुल सही बात है ये सही है आपका true second है आपका each step of an algorithm should have a number कोई भी step आप लिख रहे हैं algorithm आपको पता है कि कोई भी काम करते हैं तो उसको हम sequence में लिखते हैं step by step लिखते हैं और उसके आगे हम numbering भी हम करते हैं तो ये ब्लकुल सही है ये भी आपका true है next है आपका third figures can also be used in algorithm कि figure का इस्तमाल भी हम algorithm में कर सकते हैं तो ये आपका क्या है आपका false क्योंकि ऐसा कोई rule हमने उसमें नहीं पढ़ा है तो ये के है आपका false fourth है आपका algorithm are always written for doing a task algorithm हम वही लिखते हैं जो हम काम कर रहे होते हैं तो ये ब्लकुल सही बात है जो भी हम कोई काम कर रहे हैं उसका ही algorithm हम क्या करते हैं लिख रहे हैं नेक्स्ट है आपका fifth जबी भी आप algorithm को आपका step last होता है खतम हो जाता है तो उसको end से ही हम क्या करते हैं उसके word लिखे end हम करते हैं तो ये भी क्या है बिलकुल सही है ये है आपका true तो ये five statements है true or false इन्हें आप copy में note down करेंगे और इसको आपने learn भी आपने करना है तो thank you class